हेलो गाइस, नमस्कार। मैं आप लोग के Sk health में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे बालों को ग्रोथ करने के बारे में कुछ Tips. आप Tips जानने के लिए आप मेरे वीडियो अंत तक देखिए। दोस्तों लंबे, घने और चमकदार बाल हर किसी को पसंद होते हैं, खासकर महिलाओं की तो यह पहली ख्वाहिश होती है। लेकिन आजकल के प्रदूषण भरे वातावरण, बदलते मौसम और बढ़ती उम्र में सही देखभाल नहीं मिलने की वजह से बालों का रूखा और बेजान हो जाना आम बात है। इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं बालों की देखभाल के कुछ खास Tips, जिन्हें आजमाने के बाद आपके बाल हमेशा मजबूत और चमकदार बने रहेंगे। Tips नंबर फर्स्ट पर चलते हैं। दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। Tips नंबर फर्स्ट दोस्तों, बादाम का तेल। बाल धोने से पहले उनमें बादाम का तेल लगाएं। तेल केवल बालों की लंबाई में लगाए, इससे उनका रूखापन दूर हो जाएगा। बादाम के तेल में विटामिन ई होता है जो बालों को मुलायम बनाता है। कुछ घंटे बाद बालों को पानी से धो ले। Tips नंबर 2 पर चलते हैं। दही का इस्तेमाल। बालों को मुलायम बनाने के लिए तो दही का इस्तेमाल आप सभी ने किया होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसकी मदद से बालों में चमक भी लाई जा सकती है। इसके लिए साफ बालों में दही लगा लें और आधे घंटे तक लगाए रखें। उसके बाद बाल धो लें। महीने में एक बार इस उपाय का इस्तेमाल करें, आपके बाल चमकदार हो जाएंगे। Tips नंबर थर्ड, दूध बालों को रूखापन दूर करे। अंडे में प्रोटीन की अच्छी मात्रा पाई जाती है जो बालों को पोषण देने के साथ साथ उनकी देखभाल करने में भी मदद करती है, जबकि दूध बालों का रूखापन दूर करके उन्हें मुलायम बनाता है। इस उपाय के लिए 2 अंडों को दूध में हल्के हाथों से फोड़ें और अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद मसाज करते हुए इस मिश्रण को बालों और स्कैल्प लगा लें। 5 से 7 मिनट तक रखें और फिर अपने बालों को पानी से धो लें। Tips नंबर 4, अंकुरित अनाज। अपने खान पान पर भी ध्यान दें। बाल हार्ड प्रोटीन यानी केराटिन से बनते हैं। अपनी डाइट में दूध, दही, अंकुरित अनाज, हरी सब्जियां और हो सके तो अंडा एवं मछली शामिल करें। दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों इस चैनल पर 100% सही ज्ञान दिया जाता है और इसको उपयोग किया गया रहता है, तभी आप लोग को इसे उपयोग के लिए ये बताया जाता है। यह 100% आयुर्वेदिक होते हैं, आयुर्वेदिक होता है, घरेलू होता है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.